Hello everyone, welcome back to my channel Smartiee zone. तो इस वीडियो में बात करेंगे डबल ए आई एग्ज़ाम के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि डबल ए आई के एग्ज़ाम ख़त्म हुए 20 दिन लगभग हो चुके हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव के, और जो एग्ज़ाम्स और सारे थे लाइक अकाउंटेंट का एग्ज़ाम था और सारे पोस्ट की जो एग्ज़ाम थे उसकी ख़त्म हुए अभी लगभग 15 से 16 दिन ही हुआ है, ठीक है। तो अगर हम बात करें रिजल्ट डेट के बारे में, बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि लगभग 20 दिनों में तो रिजल्ट आ जाता है आई बी पी एस का। देखो आई बी पी एस का रिजल्ट हमेशा 20 दिनों में आता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि 20 दिनों में ही आ जाए, कभी-कभी 30 दिन में लग जाता है, यानी अप्रॉक्सीमेटली एक मंथ का टाइम तो आई बी पी एस ले लेता है रिजल्ट रिलीज़ करने में, ठीक है। तो अगर हम एक सेफ डेट की बात करें कब तक आपका रिजल्ट आ सकता है, देखो आपका जो ए आई का एग्ज़ाम है सभी पोस्ट की बात कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि एक पोस्ट का एग्ज़ाम अगर 4 दिन पहले हुआ है तो उसका 4 दिन पहले रिजल्ट आ जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। सारे पोस्ट का जो एग्ज़ाम का रिज़ल्ट है वो एक ही दिन रिलीज़ करा जाएगा। और जो आपका एग्ज़ाम हुआ था वो ख़त्म कब हुआ था, ट्वेंटी थर्ड नवंबर को लास्ट एग्ज़ाम था, ठीक है, जो कि ख़त्म हुआ था। अगर हम बात करें इसके रिज़ल्ट डेट के बारे में तो 15 नवंबर से 20 नवंबर के बीच आपको इसका रिज़ल्ट डेफिनेटली देखने को मिल जाएगा, ठीक है। 15 से 20 नवंबर के बीच इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। अब काफ़ी सारे कैंडिडेट ये पूछ रहे हैं कि आंसर की तो नहीं आया, तो आंसर की अब मुझे नहीं लगता कि रिलीज़ करा जाएगा, क्योंकि आई बी पी एस ने एग्ज़ाम कंडक्ट कराया। ऐसे बहुत सारे एग्ज़ाम में हुए थे कि आंसर की आया था, बट यहाँ पर आंसर की नहीं आया है, तो आंसर की अब नहीं आएगा, क्योंकि इतना डिले आंसर की कभी नहीं आता है। अगर आंसर की आना होता तो या तो 5 दिनों में आ जाता या 10 दिनों में आ जाता, तो ऐसा तो हुआ नहीं है। तो अब आपको आंसर की रिजल्ट नहीं, आंसर की आपको देखने को नहीं मिलेगा, अब आपको डायरेक्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा, ठीक है। आई बी पी एस ऐसे भी डायरेक्ट रिजल्ट रिलीज़ करता है जो बैंक के एग्जाम को कंडक्ट कराता है उसमें, तो यहाँ पर भी आपको डायरेक्ट रिजल्ट देखने को मिलेगा और ये आपको 15 से 20 नवंबर के बीच कंफर्म देखने को मिल जाएगा। अगर हम बात करें कट ऑफ के बारे में तो जूनियर एग्जीक्यूटिव की अगर हम बात करें कट ऑफ क्या रहेगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा पोस्ट यहीं पे था, तो यहाँ पर कट ऑफ बताना थोड़ा सा आसान है। बाकी सब में अगर हम देखें अकाउंटेंट में सिर्फ 9 पोस्ट ही थी, तो उन सारे वैकेंसी में बहुत मुश्किल होता है कट ऑफ को प्रेडिक्ट करना। तो अगर हम बात करें कट ऑफ के बारे में तो जिस टाइप का लेवल आया था, यहाँ पर क्या हुआ कि बैंक पैटर्न पे एग्जाम आया था और मोस्टली जो एस्पिरेंट थे इसमें वो एसएससी के थे। रीज़न बहुत सारा है। पहला रीज़न ये था कि जो सिलेबस था वो एसएससी के पैटर्न पे था, तो एसएससी एस्पिरेंट ज़्यादा इसमें फॉर्म फिल किए थे। ऐसा नहीं कि बैंक के एस्पिरेंट बिल्कुल भी नहीं था इसमें, था लेकिन कम था, ज़्यादातर आपको एसएससी के एस्पिरेंट देखने को मिलेंगे। अब ऐसा क्यों था, क्योंकि यहाँ पर था कि आपका एडवांस का पार्ट भी पूछा जाएगा। एडवांस के पार्ट को लेकर लंबा चौड़ा एक सिलेबस हमें दिया गया था जो कि बैंक वाले नहीं पढ़ते हैं। बैंक वाले सिर्फ और सिर्फ अर्थमेटिक पर फोकस करते हैं, क्योंकि बैंक के प्री में सिर्फ और सिर्फ अर्थमेटिक ही पूछा जाता है, या बैंक की कोई भी एग्ज़ाम हो अर्थमेटिक पे ही फोकस करा जाता है, डीआई वगैरह पर फोकस करा जाता है। जैसे कि आपने अगर एग्ज़ाम दिया होगा एआई का तो आपको समझ में आया होगा कि अर्थमेटिक पे कितना ज़्यादा फोकस किया जाता है, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन आप देखो 4-5 डीआई डाल दिया, ठीक है, उस डीआई से 5-5 क्वेश्चन यानी कि 25 क्वेश्चन 20 क्वेश्चन तो आपको डीआई के ही मिल जाते हैं वहाँ पे। फिर आपका अर्थमेटिक पार्ट से प्रॉफिट लॉस परसेंटेज वगैरह से कुछ क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। तो मोस्टली जो क्वेश्चन रहता है वो अर्थमेटिक से रहता है। लेकिन यहाँ पर क्या था, यहाँ पर सिलेबस बिल्कुल भी आपका बैंक का नहीं था, जो आपका एसएससी का सिलेबस था वो दिया गया था। तो इसलिए तो एसएससी एस्पिरेंट ने ज़्यादा अप्लाई करा, लेकिन वहाँ पर क्वेश्चन क्या आया, क्वेश्चन आपका बैंक पैटर्न पे आ गया, तो वहाँ पर दिक्कत हुआ जो एसएससी एस्पिरेंट थे उनको, तो इसके वजह से कम अटैम्प्ट रह गए बहुत सारे कैंडिडेट का। तो उम्मीद यही है कि इस बार जो आपका कट ऑफ वो कम जाएगा, अप्रॉक्सीमेटली आप मान चलो 105 से 110 के बीच रह सकते हैं, उससे ज़्यादा जाने के चांसेस नहीं है। और रिजल्ट आएगा तो ये सभी क्लियर हो जाएगा क्या आपका कट ऑफ रहेगा। तो ये मैं यूआर की बात कर रहा हूँ, 105 से 110 कट ऑफ रह सकता है, ठीक है। तो ये है आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगा, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.